दानव ओमास का आतंक रहा जारी दो रैसलरों को अकेले हराने के बाद दिया रसलमीनिया मैच के लिए ओपन चैलेंज बोला है कोई माखा लाल जो मुझे रोख सके ब्रॉक लेसनर और रोमन रिंग्स का रॉमे रिटर्न हुआ तेर केविन ओवेंस ने टकला होकर उडाया पर हमला जानेंगे सब कुछ जो हुआ आज के रोमे तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों शो की शुरुआत स्टोन कोल्ड स्टीव ओस्टिन की एंट्रान से हुई फैंस काफी खुश थे पर स्टोन कोल्ड के भेस में कैविन ओवेंस टकला होकर आया मतलब खोदा पहार निकली चुईया जनता का पोपट हो गया पूरे सेगमेंट में स्टोन कोल्ड की नकल करने और उनका मजाग उडाने के बाद एंड में ओवेंस ने एक बंदे से बीयर की बोटल्स मंगवाई और उसे ही स्टनर देकर उस पर बीयर ढोल दी मिस्टीरियोस ने ट मैच के शुरू होने से पहले क्रूज और अजीज ने अच्छा खासा टीम वर्क करके ओमास को घायल करने की कोशिश की जिसमें वो काफी हद तक काम्याब रहे लेकिन जैसे ही मैच की शुरूआत हुई घुसे में ओमास ने क्रूज और अजीज की धुलाई करना शुरू कर थी फिर तो इस दानव का तूफान थबा ही नहीं अंत में राक्षस को राउंड हाउस किक अपोलो को चौक बॉम मार कर ओमास ने इन दोनों को ही एक साथ पिन कर कहरा दिया मैच के बाद घुसे में ओमास बोला फर्क नहीं पड़ता वो जुन्ड में कितने और साइज में क डॉमिनेट ही करूंगा डब्ली डब्ली ने ये कंफर्म किया कि चार अप्रैल के रॉ में वीर महान आ रहे हैं इसके अलावा डब्ली डब्ली ने ये भी कंफर्म किया कि आने वाले रॉ के एपिसोड में रोमन रिंग्स और ब्रॉक लेसनर दोनों दिखाई देंगे मतलब फुल बवाल होगा फिर फिनोमिनल एजे स्टाइल्स की वापसी हुई उन्होंने एच को मूतोड जवाब दिया इतने में रॉलिंज ने स्टाइल्स को इंटरप्ट किया सेगमेंट के हैंड में एनॉंसमेंट हुई कि मेन इवेंट में स्टाइल्स और रॉलिंज का मैच हो देना ब्रूक एंड रेजी ने अकीरा तोजावा और तमीना के खिलाफ मैच जीता। मेन इवेंट में स्टाइल्स और रॉलिंस के बीच एक बहुत शांदार मैच देखने को मिला। पर एंड में एच के स्टाइल्स पर स्टील चेर से वार करने की वज़ा से डीक्यू से स्ट एरिया को तबाह किया। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रस करें। बिलीव इन गॉड एंड थैंक्स फर वाचिं।